So welcome to Tarun IAS, my name is Rohit Kumar. आप सभी को पता होगा कि corporate tax, टैक्स जो है रेवेन्यू का एक प्रमुख हिस्सा है और इसी हिस्सा में corporate tax में थोड़ा सा बदलाव करने की बात कही गई है। तो आज चर्चा करेंगे corporate tax से संबंधित न्यूज क्या है, इसके बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं। कहता है रिसेंट में corporate tax जो है collections exceed 3% of GDP after the gap of 2 year 2021 और 22। अगर हम फिस्कल ईयर 2021-22 की तुलना में अगर हम बात करें, 2 साल बाद भारत के अंदर में GDP का 3% जो है और corporate tax का collections हुआ है। पूरी GDP का 3% collection exceeded 3% of GDP, GDP 3% से अधिक बढ़ गया है। इस बात का रिफ्लेक्ट करता है कि हमारे देश के अंदर में ओवरऑल गुड्स और सर्विसेज का डिमांड जो है दिन पर दिन बढ़ रहा है। अगर मान लिया कि corporate tax बढ़ रहा है, मतलब ये हुआ कि प्रोडक्शन हो रहे हैं, इंडस्ट्री में जब प्रोडक्शन होगा तो इंडस्ट्री का इनकम बढ़ेगा, इनकम बढ़ेगा तो टैक्स बढ़ेगा, जाहिर सी बात है ये। तो इस बात से ये है कि भाई हमारे देश में ओवरऑल प्रोडक्शन बढ़ रहा है, चीजों की डिमांड बढ़ रही है, है ना, गुड्स और सर्विसेज के डिमांड बढ़ रहे हैं। फिर भी corporate tax की अगर बात किया जाए कलेक्शन अभी भी ये surpass the 5 year high 3.51% of GDP recorded to 2018। 2018-19 की अगर GDP की रिकॉर्ड की बात करें तो 3.51% को पार नहीं कर पाई है। अभी भी अगर देखा जाए 2018-19 की अगर कंपेयर किया जाए तो 3.51% ऑफ GDP हुआ करता था, अभी भी उस डेटा को पार नहीं कर पाई है। लेकिन धीरे-धीरे अर्थव्यवस्था जो है चीजें पटरी पर आ रही है, ये सबसे अच्छी बात है, है ना। तो चर्चा करेंगे इसी के अंदर में कि ऐसा क्या-क्या बदलाव है, कुछ सिग्निफिकेंस हाईलाइट पर हम बात करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला कहा जाता है कि 21 और 22 के टैक्स कलेक्शन की बात करें, एक्चुअल टर्म में नेट corporate tax collection की बात करें तो 7.12 लाख करोड़ का टैक्स कलेक्शन हुआ है, खास करके corporate tax है। आप सबको पता होगा टैक्स दो कई प्रकार के होते हैं, direct tax और indirect tax. Direct tax में आपका corporate tax होता है, income tax होता है, वेल्थ टैक्स होता है, ये सारे टैक्सेस जो होते हैं direct tax के अधीन में आते हैं। यहां पर हम direct tax की बात कर रहे हैं और खास करके corporate tax की बात करते हैं। corporate tax मतलब सिंपल सी कंपनियों के द्वारा, इंडस्ट्री के द्वारा जो प्राप्त किया गया रेवेन्यू जो है, कलेक्शन है गवर्नमेंट का, वो corporate tax कहा जाता है। तो GDP की अगर करंट मार्केट की बात करें 236.64 लाख करोड़ रहा है इस मामले में अगर हम, और नेट जो corporate tax GDP के कंपेयर में परसेंटेज की बात करें तो 3.01% है। हालांकि 3.5% से ऊपर आपको 18-19 में हुआ करता था।
19-20 में गवर्नमेंट ने corporate tax को कट किया था। आप सबको पता होगा कि 10% ऑफ पॉइंट से corporate tax को कट किया था और उन्होंने मिनिमम ऑल्टरनेटिव टैक्स को भी 2019 के अंदर में कट किया था। 15% से आप 18.5% से घटाकर 15% किया था मिनिमम ऑल्टरनेटिव टैक्स। दरअसल मिनिमम ऑल्टरनेटिव टैक्स जो है एक स्ट्रैटेजी होता है, एक डिजाइन होता है कि आपको income tax में जितने भी लूप होल लगाने वाले होते हैं, मतलब आपको मिनिमम इतना टैक्स आपको देना ही देना है, वो भी आपकी कॉपी पर, आपके बुक पर। तो ज्यादातर लोग क्या करते हैं, टैक्स को चुराते हैं, टैक्स को छुपाने का, टैक्स के सिस्टम में ही लूप होल खोज लेते हैं। ऐसी स्थिति में गवर्नमेंट जो है minimum tax, minimum alternative tax की व्यवस्था की है। तो मिनिमम ऑल्टरनेटिव टैक्स जो है सभी बिजनेसमैन को देना कंपलसरी होता है। मैट का इस बात पर है कि no business even with the strong finance standing, so significant revenue, आपको एक मिनिमम अमाउंट आपको देना ही पड़ेगा आपको, है ना। तो ये 15% आपका हुआ करता था, पहले 18.5% था, है ना। बाद में tax cut was reflected in realising to corporate tax to 19-20 के अंदर में, जब कलेक्शन 5.56 लाख करोड़ हो जाता है, मतलब GDP का 2.77% आपका, जो कि कम था, अभी 3% से ऊपर थोड़ा सा बढ़ा है। चलिए बात करते हैं कि corporate tax होता क्या है। Corporate tax कहा जाता है कि Companies Act 1956 के तहत, Companies Act 1956 के तहत जितने भी प्राइवेट कंपनियाँ हैं और पब्लिक कंपनियाँ भारत के अंदर में जो Companies Act, अ, 1956 के तहत रजिस्टर्ड हैं, उन सभी को direct tax के अधीन में, अ, सरकार को अपने प्रॉफिट का कुछ हिस्सा देना पड़ता है। तो यही कह सकते हैं कि corporate tax is a direct tax places on the company net income or profit from its operation. So tax imposed on net profit of the corporations आपका, which is calculated by subtracting to all expenses such as a cost of the goods sold, operating expenses, depreciation, सब कुछ को घटाकर जो आपका फायदा हुआ है कंपनी का, जो कंपनी की बेनिफिट हुई है, उस बेनिफिट का कुछ हिस्सा, कुछ प्रतिशत आपको देना पड़ता है। अगर नई कंपनी है तो 15% देना पड़ेगा, पुरानी कंपनी है तो 22% देना पड़ता है। इस तरीके का प्रावधान है हमारे यहां। दूसरी बात, corporate tax इंपॉर्टेंट सोर्स है हमारे रेवेन्यू का। सरकार जो है जिस प्रकार से इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करती है, सरकार को भी चलाने के लिए पैसे चाहिए, तो सरकार direct tax के माध्यम से, indirect tax के माध्यम से, नॉन टैक्स के माध्यम से, इन माध्यमों से सरकार पैसे जमा करती है। तो सिग्निफिकेंस इसका यह है कि corporate tax एक बहुत बड़ी, एक तरीके से कह सकते हैं कि सरकार के रेवेन्यू का सोर्स है, है ना। ये मदद करता है पब्लिक गुड्स और सर्विसेज, जैसे स्कूल हुआ, हॉस्पिटल हुआ, रोड हुआ, डिफेंस हुआ, इंफ्रास्ट्रक्चर हुआ, इन सभी को इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाने में ये मदद करता है। दूसरी बात, corporate tax जो है also play a redistributing wealth, है ना, पैसे को रीडिस्ट्रीब्यूट करने में मदद करता है, इनकम की इनइक्वालिटी को कम करता है। आप कह सकते हैं कि भाई लोगों के पैसे से, बड़े-बड़े इंडस्ट्रीज के पैसे से जो छोटे-मोटे लोग हैं वेलफेयर का काम होता है उनका, तो रीडिस्ट्रीब्यूशन से हुआ। साथ-साथ में corporate tax also can be other to economic and the social impact हो सकता है। जैसे corporate tax जो है कॉम्पिटेटिवनेस होगा बिजनेस के लिए, higher corporate tax rate में भी कंट्री के लिए, उसके रीजन के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत मददगार हो सकता है। कई कारण है। तो corporate tax बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ज्यादातर corporate tax हमारे देश के अंदर में कलेक्ट किए जाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट था corporate tax से संबंधित, आपको समझने की जरूरत है। इससे कई एग्जाम में प्रश्न बनते हैं, कई चीजें आपको आती है, आपको प्रीलिम्स में प्रश्न पूछे जाएंगे, आपके मेंस में कई बार प्रश्न पूछे जा चुके हैं, है ना। तो ये था इंपॉर्टेंट corporate tax से संबंधित जो चेंजेस आपको जो न्यूज में देखने को मिला। सो आज के लिए इतना ही, थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं फिर से दूसरे वीडियो में।